गंगा में विल्लीन हुई सुष्मा की अस्थिया, बेटी बासूरी और पती स्वराज ने नम आखों से दिविदाई एक पांच बजे ब्रजगाट पहुंचे फिर दोनों ने नाव से जाकर सुष्मा स्वराज की अस्थिया गंगा में विसर्जित की। इस समय का वीडियो देख कर समझा जा सकता है कि सुष्मा के जाने से पिता पुत्री के जीवन में कितना खालीपंद आ गया है। सुष्मा स्वराज की अस्थिया विसर्जित करते हुए दोनों की आखे नम थी। श्रद्घाजली और अंतिम विदाई देते समय पी एम मोधी भावुक हुए तो उप्राश्ट्रप्ति वेंके अनायदू, लाल कृष्ण आडवानी और सपा सांसद राम गोपाल यादव फूट फूट कर रोते दिखे। उन्हें शद्घाज ले देने में पार्टी लाइन तूट गई। उनके पार्थिव शरीर को अंतिम दर्शन के लिए रखा गया। इस दोरान उनके अंतिम दर्शन के लिए दिगज हस्तियों के साथ साथ सामा ने लोगों की भीड उमर पड़ी। अंतिम संसकार के लिए जब उनके पार्थिव शरीर को पार्टी मुख्याले से लोधी रोट शवडा केंदर ले जाय जा रहा था तब भी सेंकडों लोग आखों में आसू भर उनके पार्थिव शरीर के साथ थे। राम गोपाल यादव अपना सब्र खो बैठे और वहीं फूर्ट फूर्ट कर रोने लगे। श्रद्घांजले देने पहुंचे लाल कृष्ण आडवानी और उनकी पुत्री प्रतिभा आडवानी भी फूर्ट फूर्ट कर रोते दिखे। यही हाल उप्राश्ट्रप्तिवे के अनायदू का था। श्रद्घांजले देने के दोरान नायदू कई बार रोते दिखे। ग्रिह मंत्री अमित्स शाह, रक्षा मंत्री राजनात सिंगह और स्पीकर और उम्बिरला भी इस दोरान कई बार भावुक हुए। सुष्मा के लिए टूप गई दलीय सीमा पूर अमुक नेताओं ने उनके आवास और पार्टी मुख्याले जाकर उने शद्घांजले दी। इस दोरान इन सभी नेताओं की आखे नम थी। निदन की सूचना से सभी नेता स्टब दिखे। पती पुत्री का रोरो कर बुरा हाल अंतिम दर्शन और अंतिम संसकार के दोरान दिवंगत विदेश मंत्री सुश्मा के पती स्वराज कौशल उनकी पुत्री बासूरी सहित उनके परिजनों का रोरो कर बुरा हाल था। कौशल और बासूरी लतार रोते दिखे। अंतिम संसकार से पहले अंतिम दर्शन के दोरान दोनों के सबर का बांध तूट गया। दोनों बिलक बिलक कर रोते दिखे। इस द्रिशे को देख कर वहां उपस्ते थजारों लोगों की आंखे नम होगी।